हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टुमाय चैनल और आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि हम प्लाजो पेंट में साइड पॉकेट्स जानी की जेव कैसे लगा सकते हैं और यह बहुत ही जादा रिक्वेस्टेड वीडियो हैं तो मेरे बहुत सार सस्क्राइबर्स जिनका अब कर सकते हैं उसको इतना अच्छा रिस्पॉंस देने के आप लोग बहुत जादा शुक्रिया जादा बाते हम नहीं करेंगे आए स्टार्ट करते हैं वीडियो देखिए प्लाजो पेंट की कटिंग हम कैसे कर सकते हैं तो इसकी सेपरेट वीडियो मैंने आपके साथ शेयर की हुई है उसका लिंक आपको नेचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या आपको ऊपर आई वर्टिंग पे मिल जाएगा तो आप वहां से इसली से चेक कर सकते हैं देखिए यह हमारा आसन वाला पार्ट है तो आसन वाली साइट के तरफ छोड़ते हुए आपका पर एक छोटा सा कट लगाएंगे और उपर वाली साइट की तरफ भी एक लगा लेंगे देखिए दोनों साइट्स पर यह हमने कट लगा लिया है अब यह जो हमारा बाकी का बचा हुआ कपड़ा है इसमें से हम पॉकेट्स की कटिंग करेंगे अभी कपड़े की हमारे पास एक साथ निकलेंगी तो देखिए सबसे पहले जो उपर का एक्स्ट्रा कपड़ा है यह तिर्चा कपड़ा है उसको हम बिल्कुल सीधा कर लेंगे और यहां से पॉकेट की लंबाई के निशान लगाएंगे तो पूरा तयार में आप बारा इंच पर निशान लगाऊंगी क्योंकि तैयार हमारी 11 इंच जाएगी और देखिए फोल्ड वाला साइड आपको अपनी तरफ रखना है और उपन वाला साइड अपोजट साइड की तरफ रखना है अब इस निशान को भी हम बिल्कुल सीधा कर लेंगे अब देखिए उपर की साइड से मैं 6 इंच पर निशान लगा लूंगी और नीचे की साइड से हम 1 इंच जाधा करके यहाँ पर 7 इंच पर निशान लगा लेंगे और यहाँ पर गुलाई कर देंगे अब देखिए इस वाले पार्ट की पूरे की हम कटिंग कर लेंगे फोल्ड वाला साइड आपको नहीं कट करना इस वाले साइड की तरफ आपको पूरे में कटिंग कर लेनी है यह देखिए हमारी दो कॉकिट्स की कटिंग हो गई है और यह पीच में इस तरीके से जूड़ी रहेगी अब इसको हम प्लाजो पैंट पर लगाएंगे देखिए प्लाजो का जो फ्रेंट वाले दोनों पार्ट से हम पहले उसे अलब कर लेंगे और यहां से देखिए इसको बिल्कुल बराबर रुपते हुए सबसे पहले आपको आसन स्टिच करने हैं उसके बाद में हम जेब लगाएंगे तो पहले यहां पर हम आसन को सिलाई लगाकर स्टिच कर लेंगे तो ये देखिए हमने आसन को बिल्कुल अच्छे से स्टिच कर लिया है अब इसको हम देखिए खोल लेंगे तो ये कुछ इस तरीके से आ जाएगा कपड़े की देखिए राइट वाली साइड आपके तरफ आ जाएगी सिलाई देखिए आपको कट से कट तक ही लगानी है तो इस तरीके से कपड़े पर हम निशान लगा लेंगे कि कहां से कहां तक हमारी कट्स लगे हुए है और देखें यहां पर एक पैर का मार्जन लेते हुए इस तरीके से आपको पूरे पीच में यहां तक सिलाई लगानी है तो केवल जहां से जहां तक हमने कट्स लगाए हैं वही पर आपको सीधी बिल्कुल सिलाई लगानी है अब देखें जहां पर हमने यह निशान लगाये हुए है केवल यहां तक आपको इस तरीके से बिल्कुल सीधा कट करना है कपड़े को और ध्यान रहें कि आपकी जो सिलाई है वो ना कट हो तो उपर और नीचे दोनों साइट्स पर हम इस तरीके के सीधे कट्स लगा लेंगे अब इस कपड़े को देखें इस तरीके से खोल लीजिए और यहां पर बिल्कुल नाखून से अच्छे से दबा लीजिए जिससे कि यह बिल्कुल अच्छे से कपड़ा जो है बिल्कुल अच्छे से बैट जाए अब देखें उपर की साइट की तरफ जो हमने कपड़ा कट देखिए साइट के कपड़े को हमने बिल्कुल अच्छे से निकाल लिया है और यह हमारी जेव वाला साइट पीछे की तरफ चला जाएगा पूरा अब देखिए जहां से जहां तक अभी हमने सिलाई लगाई थी वहां पर आपको दोबारा से सिलाई लगानी है यह कपड़े का सीधा वाला साइट है तो कपड़े के सीधे वाले साइट आपको सिलाई लगानी है और यहां पर हम दोबारा से एक पैर का मार्जन लेते हुए प बैक पार्ट देखिए बिल्कुल अच्छे से बैट जाएगा अब देखिए जो इसका बैक वाला साइड है इस तरीके से इसको पकड़ेंगे और यह जो हमारा खुला वाला पार्ट है अब यहां पर आपको सिलाई लगानी है तो यहां पर केवल एक पैड से भी कम मार्जन ल लगाया है वहां तक पूरे में सिलाई लगा लेंगे यह सिलाई लगाने के बाद अब देखिए यहां पर हम छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे अब देखिए इस पूरी जेप को हम अंदर के तरफ फोल्ड कर देंगे और जहां पर अभी हमने सिलाई लगा लेंगे यह देखिए बिल्कुल किनारे पर हमने सिलाई लगा कर इसको अच्छे से बैठा लिया है अब देखिए बिल्कुल किनारे वाली साइट के तरफ भी हम सिलाई लगाएंगे बट इस बार आपको अपने इस वाले कपड़े के सब्सक्राइब लगारेब इस तidée से लाएकर अपर डबाते होँ इस तरीके से यहां पर आको इस वाले पार्ट के उपकर सिलाही नहीं लगानी है तो हम स्वाले किनारे अपर यहां जारे लगाarch U कि यह ही यह है यह किनारे किनारे पर हमने देखिए इस बर यह इसलाय ज्पर लगाई और बिल्कुल अच्छे से ज्युद्ट वी का बैक वाला साइड है और बहुत फिनिश मेर्फनें थला फूरे पाट एब का यह हमादा खुला हुआ है यहां से तो देखिए जेप को हमने इतना स्टिच कर लिया है घई और आंब से कट आफ को मिलाते हुए रखना है इस तरीक deveर ब 돼 Mike अब आपको यहाँ पर सिलाई लगानी है अभी जो हमने ये वाली सिलाई लगाई है केवल आपको इसी के उपर सिलाई लगानी है तो यहाँ से दोनों पार्ट्स मिलाते हुए यहाँ पर हम बिल्कुल सिंगे और देखिए पूरे नीचे तक आपको पूरे प्लाजो को यहाँ पर स्टेच करना है पूरे में देखिए हम ने साइट की सिलाई भी लगा ली है और ये इसका बैक वाला साइड है तो अब मैं आपको इसे सिधा कर लिया है और ये वाला पार्ट हमारा पॉकेट वाला पार्ट है और देखिए कितने असानी से हमने आप पर जेब बना ली है और कहीं से भी देखिए कुछ भी एक्स्टर कपड़ा आपको यहाँ पर नहीं दिख रहा है अब ऐसे हम अपने इस आपको नहीं दिख रहा होगा और लगा केल यह बीच की सिलाइ लगा कर इसको फिनिशिन लुग देना है और बहुत हैसान तरीके से हमने यह पॉकिट्स लगाना आपको बताया है I hope कि आप लोगं को ये वाला method understand हुआ होगा समझ आया होगा और अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को like करें और अगर कुछ भी ना समझ आये तो आप मुझसे comments में पूछ सकते हैं लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए आप मेरे चानल को सुस्क्राइब करना ना भूले और मेरे सेगेंड चैनल रुक स्टार को भी आप इक पर जरूर चेक आउट करें उसका लिंक आपको मिलेगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स जार रोकी, हुदा है